हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है और आज हम आपके साथ बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक डिस्कस करेंगे जो कि आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर चाहे वो JPSC हो, BPSC हो, यूपीपीसीएस हो या फिर कोई और भी स्टेट स्टेट पीसीएस हो, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं वो टॉपिक क्या है। वो टॉपिक है National Population Policy, यानी कि राष्ट्रीय जनसंख्या नीति। तो हम जानेंगे दोस्तों कि जो भारत में राष्ट्रीय जनसंख्या नीति चली है वो उसका जो है विकास किस हिसाब से हुआ, उसका जो है अचीवमेंट क्या रहा, उसमें क्या कमियां रही और क्या अभी के परिवेश में जरूरी है कि एक सख्त नई राष्ट्रीय जनसंख्या नीति बनाई जाए। तो ये आपका क्वेश्चन है और हम इसको पांच पार्ट में समझेंगे वो क्या-क्या है। पहले तो हम जानेंगे कि राष्ट्रीय जनसंख्या नीति होती क्या है, फिर हम समझेंगे कि उसका विकास भारत में कैसे हुआ, फिर हम जानेंगे कि उसकी उपलब्धियां क्या हैं, उसकी कमियां क्या हैं, और तब हम लास्ट में समझेंगे कि क्या अभी के करंट सिचुएशन में यह जरूरी है कि एक नई सख्त नई सख्त जनसंख्या नीति लाई जाए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले पॉलिसी और प्रोग्राम में आप अंतर समझ जाइए। प्रोग्राम जो होता है, कार्यक्रम, ये शॉर्ट टर्म का होता है और जो पॉलिसी होती है वो लॉन्ग टर्म होती है, उसमें कुछ बड़ा बदलाव किया जाता है। तो भारत जो है विश्व का पहला देश बना जिसने उन्नीस सौ बावन में ही नेशनल फैमिली प्रोग्राम जो है, नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम जो है वो चालू किया, स्टार्ट किया। लेकिन स्टार्टिंग में हमने जो है गांधीयन अप्रोच अपनाया और गांधी जी का कहना था कि संयम, इंसान का खुद पे कंट्रोल जो है वही जो है तरीका होना चाहिए फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम का, और कंट्रासेप्टिव्स का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। लेकिन आप तो जानते ही हैं कि हम भारतीयों का खुद पे कितना ज्यादा कंट्रोल है। ठीक है, तो इसको जो बोलते हैं क्लिनिकल अप्रोच बोलते हैं, और इसमें जो है उतना ज्यादा कुछ नहीं किया गया, बस इंफॉर्मेशन इकट्ठा की गई कि हाँ जी मतलब बर्थ रेट कितना है, डेथ रेट कितना है, और थोड़ी बहुत जानकारी दी गई। और सेंट्रल लेवल पे जो है एक फैमिली प्लानिंग का बोर्ड का गठन किया गया। ठीक है, और 1950 से 1960 तक का जो दशक है इसमें कौन सा अप्रोच अपनाया गया, क्लिनिकल अप्रोच अपनाया गया। पर ये जो है इतना बड़ा आबादी के लिए ऐसा चीज जो है मतलब ऊंट के मुंह में जो जीरा कहते हैं ना, वही वाली बात हो गई। उसके बाद जब 1960 का जो सेंसस का रिपोर्ट आया और उसमें जो पॉपुलेशन ग्रोथ को इतना ज्यादा पाया गया, तब जाके है गवर्नमेंट थोड़ा इस जो मतलब क्लिनिकल अप्रोच जो है इसको थोड़ा बढ़ाई और कॉन्ट्रासेप्टिव की भी चर्चा होने को स्टार्ट हो गई। और गवर्नमेंट जो है अब जो है जगह जगह जो है छोटे फैमिली के एडवांटेज पे बात करना स्टार्ट करने लगी। और साथ ही साथ 1966 में क्या हुआ कि एक मिनिस्ट्री बनाई गई, आ, मतलब फैमिली प्लानिंग की एक मिनिस्ट्री बनाई गई मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंदर।
तो फिर 1960 से जो 1970 तक का जो टाइम पीरियड रहा, इसको हम एक्सटेंशन अप्रोच बोलते हैं। 1950 से 60 को बोलते हैं क्लिनिकल अप्रोच और 1960 से 70 को एक्सटेंशन अप्रोच, जिसमें कि कंट्रासेप्टिव्स की भी बात की गई, लेकिन आप जानते ही हैं कि उस समय तक जो है हम लोग कितने सुपरस्टिशियस थे और बच्चों को जो है भगवान की देन मानते थे और कॉन्ट्रासेप्टिव की इस्तेमाल करना ये सब जो है इसको बहुत गलत मानते थे। तो इसका भी कुछ उतना प्रभाव नहीं पड़ा। फिर 1970 के बाद जो है क्या बदलाव देखने को मिला कि स्टरलाइजेशन कैंप लगने लगे और बंध्याकरण किया जाने लगा। और ये चीज जो है मतलब 1975 में ऐसा फील किया गया। 1975 के पहले क्या था कि वॉलेंट्री था कि आपको परिवार नियोजन करना है, फैमिली प्लानिंग करनी है, और, और सरकार को ऐसा लगता था कि जब शिक्षा आएगी, आर्थिक विकास होगा, तो मतलब जो है अपने आप फैमिली प्लानिंग कंट्रोल हो जाएगा। जबकि गवर्नमेंट उतना कुछ खास कर नहीं रही थी एजुकेशन और इकोनॉमिक के फ्रंट पे, लेकिन सोच रहे थे कि चमत्कार हो जाएगा। वही वही बात हो गई कि सिविल के लिए जो है आप आठ नौ घंटे मतलब कम से कम छः आठ घंटे जो है मेहनत नहीं कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि बस कुछ चमत्कार हो जाएगा और हम एकदम सिविल में फोड़ के रख देंगे। तो वही है, बिना मेहनत के कुछ काम नहीं होता। सरकार ने एजुकेशन पे ना उतना काम किया ना इकोनॉमिक पॉलिसी पे, और उम्मीद कर रही थी कि हाँ भाई उन दोनों की वजह से जो है फैमिली प्लानिंग में जो है मदद मिलेगी, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा था। तो फिर सरकार जो है 1975 में फोर्सफुल करके जो है लोगों का स्टरलाइजेशन कराने लगी, बंध्याकरण कराने लगी, और इसके वजह से जो है लोगों में काफी आक्रोश हो गया। ठीक है, लोगों में जो है मतलब गवर्नमेंट के प्रति जो है काफी हीन भावना हो गई। यहां तक कि लालू प्रसाद यादव कहते हैं कि हम क्या करें, मेरे नौ बच्चे ऐसे ही नहीं हो गए, गवर्नमेंट जो है वो फैमिली प्लानिंग का प्रोग्राम लाई थी और हम जो है अपोजिशन में थे, और मेरा काम यही था कि गवर्नमेंट का जो भी पॉलिसी आएगा उसका जो है हमको विरोध <laughs> करना है, तो इसलिए हम जो है उसको अप्रो मतलब विरोध करें। तो आपका 1970 से 1980 इस अप्रोच को क्या बोलते हैं हम लोग, इस अप्रोच को बोलते हैं कैंप अप्रोच। ठीक है, और गवर्नमेंट जो है उसमें भी जो स्टार्टिंग में तो पुरुषों का कुछ बंध्याकरण कराया गया, लेकिन बाद में क्या हुआ कि फीमेल स्टरलाइजेशन पे ही ज्यादा फोकस किया गया, जबकि मेल का स्टरलाइजेशन करना ज्यादा आसान और फीमेल का बहुत मुश्किल, और इसकी वजह से ना जाने कितनी महिलाओं की जानें भी चली गई। और गवर्नमेंट ने यह भी कहा कि हाँ जो बंध्याकरण कराएगा उसको मतलब कुछ कैश अमाउंट दिए जाएंगे। तो 1950 से 60 पहले हमने क्लिनिकल अप्रोच रखा, जिसमें कि मेन फोकस रहा सेल्फ कंट्रोल पे और थोड़ी बहुत ही जो है इंफॉर्मेशन मतलब दी गई। उसके बाद जब 1960 का जो सेंसस का रिपोर्ट आया तो उसके बाद गवर्नमेंट की नींद खुली कि नहीं जी हमको और इसको बढ़ावा करना होगा। तब बड़े पैमाने पे सरकार ने प्रचार प्रसार स्टार्ट किया, हम दो हमारे दो का जो नारा जो है उसको जो है चालू किया।
लेकिन वो भी मतलब गांव तक पहुंचते पहुंचते काफी समय लग गया। उसके बाद लोग जो है बच्चों को जो है भगवान की देन मानते थे, साथ ही साथ जो है एग्रीकल्चर इकोनॉमी था जिसमें कि बहुत ज़्यादा लोगों की आवश्यकता पड़ती थी, फिर बच्चों की काफ़ी डेथ हो जाती थी, शादी जल्दी हो जाती थी। तो इन सब वजहों से जो है हमारा जो बर्थ रेट वो क्या रहता है, वो मतलब थोड़ा हाई रहता है और अब मतलब उसमें ज़्यादा कुछ कमी देखने को नहीं मिलती है। उसके बाद जो है गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट जो है फिर कंट्रासेप्टिव्स का यूज बढ़ाती है, नहीं सॉरी, उसके बाद जो है गवर्नमेंट करती है कैंप अप्रोच अपनाती है, जिसमें कि कैंप लगा के बंध्याकरण करवाया जाता है और इमरजेंसी में ये तो और बढ़ जाता है, लेकिन इससे जो है लोग और नाखुश हो जाते हैं। उसके बाद जो है अब कॉन्ट्रासेप्टिव्स का जो यूज है शहरों में खासकर काफी बढ़ने लगता है और लोग जो इसका इस्तेमाल करने लगते हैं। तो 1980 के से 90 का जो पीरियड रहता है उस समय हम देखते हैं क्या कैफेटेरिया अप्रोच, जहां पे फैमिली प्लानिंग के लिए जो है आपके पास अलग अलग मतलब माला डी की गोलियां हैं, प्लस फिर आपके कॉन्डोम्स हैं, फिर आपका जो है बंध्या कराना, मतलब आपके पास अलग अलग उपाय हैं फैमिली प्लानिंग करने के लिए, ठीक है। तो 1980 के बाद ये भी बदलाव देखने को मिलता है। साथ ही साथ सरकार जो है एजुकेशन और हेल्थ में भी मतलब ज़्यादा जो है इंटरवेंशन करने लगती है। भारत की पहली जो है 1983 में पॉलिसी आती है, हेल्थ पॉलिसी, उस पर मतलब हेल्थ पे ज़्यादा फोकस किया जाता है और जो है एजुकेशन में भी जो है फोकस देखने को मिलता है। और एक और यहाँ पे मैं आपको बात बताना भूल गया कि 1976 में भारत की पहली जो है राष्ट्रीय जनसंख्या नीति आती है, ठीक है। उसमें ये जो महिलाओं की जो शादी की एज है उसको 15 से बढ़ा के 18 कर दिया जाता है और जो पुरुष का शादी का एज है उसको 18 से बढ़ा के 21 कर दिया जाता है। साथ ही साथ ये भी बात बोली जाती है कि हम जो है फीमेल एजुकेशन पे ध्यान देंगे और उसके बाद जो है अब टारगेट्स भी रखे जाते हैं कि हम IMR को इतना करेंगे, MMR को इतना करेंगे, कुछ पर्टिकुलर टारगेट्स भी उसमें रखना स्टार्ट होते हैं। शुरू में ये काम चालू हुआ था, लेकिन शुरू में ना उस हिसाब से नहीं हुआ था, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि 1976 से पहले क्या था कि वॉलंटरी था, आप कीजिए तो भी ठीक, नहीं कीजिए तो भी ठीक। लेकिन जब पॉपुलेशन ग्रोथ में कुछ कमी नहीं दिखने लगी, पॉपुलेशन ग्रोथ में मतलब बढ़ते जा रहा बढ़ते जा रहा है, तो फिर जो है गवर्नमेंट मतलब इसको और अच्छे से इंप्लीमेंट करने के लिए सब बदलाव करी। उसके बाद 1992 से आप जानते ही हैं कि क्या विकेंद्रीकरण मतलब हो गया, पंचायती राज सिस्टम इस सब पे फोकस दिया जाने लगा। तो ये बदलाव जो है ये एट फाइव ईयर प्लान से जो है आपको फैमिली प्लानिंग में भी देखने को मिला और डिसेंट्रलाइजेशन की तरफ कदम बढ़ाया गया। साथ ही साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस हुआ 1994 में, जिसको बोलते हैं international conference on population and development. ये आपका कैरो में हुआ था, जो कि इजिप्ट की राजधानी है, और भारत भी उसका सिग्नेटरी बना। और उसमें ये बात कही गई कि देखिए, केवल फैमिली प्लानिंग पे फोकस करने से कुछ नहीं होगा, आपको जो है आर्थिक सामाजिक विकास करना पड़ेगा, आपको शिक्षा में विकास करना पड़ेगा, स्वास्थ्य में मतलब सुधार करना पड़ेगा, साथ ही साथ महिलाओं पे आपको विशेष फोकस रखना पड़ेगा। जब महिलाएं पढ़ी लिखी रहेंगी, इंपावर्ड रहेंगी, तो वो खुद समझेंगी कि हमको कितना बेबी करना है, कितना बेबी नहीं करना है, और मैरिज का जो एज है उसमें भी थोड़ा लेट होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आईसीपीडी के नाम से उसको जानते हैं, international conference on population and development, और भारत उसका सिग्नेटरी बना, बहुत से देश उसके सिग्नेटरी बने। साथ ही साथ स्वामीनाथन कमेटी को भी बैठाया गया। उसके बाद गवर्नमेंट जो है अब जो रिप्रोडक्टिव एंड चाइल्ड, इस पे भी जो है फोकस, चाइल्ड वेलफेयर पे भी फोकस दिया जाने लगा, न्यूट्रिशन पे भी फोकस दिया जाने लगा। मतलब गवर्नमेंट जो है वो कॉम्प्रिहेंसिव जो है स्कीम को फॉलो करने लगा। कब? आईसीपीडी को साइन करने के बाद। उसके पहले भी गवर्नमेंट कर रहा था, लेकिन होता है ना कि आप पे एक दबाव है, आप पे एक मतलब जब अकाउंटेबिलिटी आपकी बढ़ जाती है, आप देखते हैं कि आसपास सब अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं, हमसे जो गरीब देश है वो भी हमसे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो फिर मतलब आप पे भी प्रेशर बनता ही बनता है। तो ये एट फाइव ईयर प्लान से बड़ा बदलाव देखने को मिला। एक तो डिसेंट्रलाइजेशन देखने को मिला, विकेंद्रीकरण, क्योंकि अब सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट हो चुका था और आपको जो है पंचायती सिस्टम और जो नगर पालिका इसको संवैधानिक दर्जा मिल गया था, और ये चीज आपको हर जगह देखने को मिल रही थी। तो फैमिली प्लानिंग में भी ये देखने को मिला। और साथ ही साथ गवर्नमेंट जो है, चूंकि आईसीपीडी को सिग्नेटरी बना, तो गवर्नमेंट को समझ में आ और अच्छे से आया। ऐसे 1980 के बाद बदलाव तो हो ही रहा था, हमने आपको बताया कि सरकार जो है पहली अपनी राष्ट्रीय हेल्थ पॉलिसी लेके आई थी, जिसमें उसने कहा था कि हाँ स्मॉल फैमिली होनी चाहिए, शिक्षा पे भी मतलब ध्यान दिया जा रहा था। लेकिन अब इंटरनेशनल सिग्नेटरी होने की वजह से सरकार और भी ज़्यादा फोकस्ड हो गया। उसके बाद और भी अच्छे से कार्यक्रम चलने लगे। फिर 1994 में स्वामीनाथन कमेटी बनाई गई, और फिर 1997 में एक आ, मतलब विमेन के रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे काम किया गया, चिल्ड्रन वेलफेयर पे काम किया गया। और उसके बाद जो है 2000 में फिर जो है National Population Policy आई, दूसरी वाली। पहली कब आई थी? 1976 में आई थी, जिसमें क्या किया गया था, जो शादी का एज है महिलाओं का उसको 15 से 18 और जो मेल है उसको 18 से 21 किया गया था। साथ ही साथ IMR, MMR का भी टारगेट रखा गया था। महिलाओं की शिक्षा पे फोकस करना, ये भी ध्यान रखा गया, मतलब ध्यान दिया जाएगा। ये सब ये सब मतलब काम किए गए थे। उसके बाद हम जो है अब कॉन्ट्रासेप्टिव्स को भी बढ़ावा देंगे, क्योंकि हम लोग जो है जैसे आपको बताया कि वही बच्चे को आने दीजिए क्योंकि वो भगवान की देन है। और प्लस गरीबी भी बहुत थी, बच्चे मर भी जा रहे थे, अशिक्षा भी ज़्यादा थी, शादी भी बहुत कम एज पे हो जा रहा था। तो इस वजह से जो है पहला तो वो पॉपुलेशन पॉलिसी आया था 1976 में, और फिर ये दूसरा आया 2000 में, जिसमें ये बोला गया कि आपको मतलब चौदह साल तक के जो शिक्षा है उसको अनिवार्य करना होगा। साथ ही साथ जो है आपको short term goals, medium terms goals और लॉन्ग टर्म गोल बनाने होंगे। शॉर्ट टर्म गोल्स में यही था कि जो है कॉन्ट्रासेप्टिव की जो सुविधाएं हैं उसको मतलब फ्रीली अवेलेबल कराना पड़ेगा। उसके बाद और लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करनी पड़ेगी, ना खासकर जो ग्रामीण इलाके हैं वहाँ पे नाटक के थ्रू और भी तरीकों के थ्रू करना होगा। उसके बाद आपका जो डिसेंट्रलाइजेशन उस पर फोकस करना ही करना होगा, और विशेष जो ध्यान है वो आपका रूरल इंडिया पे होना चाहिए, क्योंकि शहर में तो क्या है इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, लोगों में जागरूकता बढ़ रही है, शिक्षा का स्तर बढ़ रहा है, स्वास्थ्य का चीज़ बढ़ रही है, महिलाएं काम करने भी जा रही हैं, तो शहरों में जो है वो कमी देखने को मिल रही है, लेकिन जो गांव है वहां पे कमी देखने को नहीं मिल रही है। साथ ही साथ आपका IMR का टारगेट रखा गया, MMR का टारगेट रखा गया। तो ये हम अलग से भी National Population Policy जो 2000 उसको अलग से भी कवर करेंगे, अभी हम ओवरऑल मतलब डिस्कस कर रहे हैं। तो उसके बाद ये सब किया गया, और फिर 2005 में जो क्या हुआ, नेशनल रूरल हेल्थ मिशन चालू किया गया, और जो पॉपुलेशन पॉलिसी है उसका भी जिम्मा उसको सौंप दिया गया। और नेशनल रूरल हेल्थ मिशन में बहुत काम भी हुआ। फिर आपका जो मिड डे मील स्कीम हुआ उसको और स्ट्रेंथन किया जा गया। फिर आगे चल के जो है महिलाओं को अलग अलग सुविधा दी गई, जन जननी सुरक्षा योजना और मतलब कैश फैसिलिटीज प्रोवाइड की गई, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज को बढ़ाया गया, आंगनबाड़ी वर्कर्स को ट्रेन किया गया, एनएम एनएमओ को ट्रेनिंग दी गई, मतलब ये सब भी चीज़ मतलब हुआ। तो ये हमने इवोल्यूशन समझा, और फिर इसका हम मतलब बाकी जो N I N I H M था, फिर अभी हाल फिलहाल में जाके वो नेशनल हेल्थ मिशन में तब्दील हो गया है, और अब जो है नेशनल हेल्थ पॉलिसी भी आई है 2017 में, जिसमें कि और भी टारगेट्स रखे गए हैं। तो ये सबका परिणाम क्या देखने को मिल रहा है कि अभी जो है यूएन की रिपोर्ट आई है, उसमें ये बोला गया है कि 2010 से 2019 के बीच में जो है इंडिया का जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो मात्र 1.2 परसेंट हो गया। और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की जो रिपोर्ट आई है फोर्थ की, उसमें ये बोला गया है कि बहुत से स्टेट यूनियन टेरिटरी ने जो हमने टीएफआर का लक्ष्य रखा था, टोटल फर्टिलिटी रेट 2.1 का, तो उसको अचीव कर लिया है। और अभी जो है इंडिया का टीएफआर क्या हो गया है, 2.2 हो गया, यानी कि जो है पॉपुलेशन स्टेबलाइजेशन में आ, अच्छा पहल हो रहा है, क्योंकि टीएफआर बोलते हैं कि अगर आपका 2.1 हो गया टोटल फर्टिलिटी रेट, तो मतलब कंट्री का जो है पॉपुलेशन स्टेबलाइज हो गया।
साथ ही साथ हमने जो है IMR और MMR में बहुत सुधार देखा है। अगर आप लेटेस्ट बात करें IMR IMR की तो वो हो गया है थाउजेंड बच्चे में मात्र अब बत्तीस बच्चों की ही डेथ होती है और एक लाख महिलाएं बच्चों को जो जन्म देती हैं तो उसमें 113 महिलाओं का ही डेथ होता है। तो ये जो है सब अचीवमेंट रहा। जब बर्थ रेट हमने आपको बताया था कि जो एवरेज एज है इंसान की वो आज़ादी के समय 37 इयर्स थी, अभी बढ़ के 67 हो गई है और डेथ रेट काफ़ी कम हो गया है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी काफ़ी विकास आया है। भारत जो है अपने मतलब मेडिसिन्स के लिए पूरे विश्व में फेमस हो रहा है। हालांकि हेल्थ की सुविधा जितनी अच्छी होनी चाहिए उतनी अच्छी नहीं है और कोविड ने इसको एक्सपोज किया है, लेकिन फिर भी पहले के मुकाबले जो है काफ़ी सुधार है, लेकिन अभी भी बहुत कुछ सुधार करना बाकी है। और अगर आप क्रिटिसिज्म की बात करें तो जो National POPULATION POLICY है, मतलब बहुत लंबे टाइम तक जो है उसका फोकस किस पे रहा, मात्र फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम पे रहा, और जो इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट है उस पे हमने काफ़ी लेट से ज़्यादा ध्यान दिया। प्लस हमने जो फीमेल बंध्याकरण है, कैंप लगा करना, उस पर ज़्यादा फोकस किया, जबकि मेल्स का आसानी से हो सकता है, और उस चक्कर में न जाने कितनी फीमेल्स की डेथ हो गई। हम्म तो ये सब रहा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि क्या अभी जरूरत है भारत को एक स्ट्रिक्ट या स्ट्रिंजेंट न्यू पॉपुलेशन पॉलिसी अपनाने की। तो जैसे कि यूएन का रिपोर्ट पिछले साल आया 2019 में, उसमें ये बोला गया है कि भारत की पॉपुलेशन बढ़ तो रही है, 2027 में भारत जो है चाइना को ओवरटेक कर लेगा, लेकिन जब 10 साल का आकलन किया गया 2010 से लेकर 2019 तक, तब ये पाया गया कि जो ग्रोथ है वो बहुत ही कम है, 1.2% है। प्लस जैसे हमने आपको बताया कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की जो फोर्थ रिपोर्ट है उसमें भी ये बात सामने आई है कि जो टीएफआर है, टोटल फर्टिलिटी रेट, वो 2.2 हो गया है घट के। तो ये भी दिखा रहा है कि जो है मतलब हम पॉपुलेशन स्टेबलाइजेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। प्लस अभी भी इस साल भी यूएन का एक रिपोर्ट आया है जिसमें बोला गया है कि हम 2045 तक तो काफ़ी हमारा पॉपुलेशन बढ़ेगा, लेकिन उसके बाद वो है वो डिक्रीज करने लगेगा। तो ज़रूरत नहीं है कि स्ट्रिंजेंट न्यू पॉपुलेशन पॉलिसी लाई जाए, ज़रूरत ये है कि शिक्षा पे और ज़्यादा फोकस किया जाए, आपका जो हेल्थ है उस पर और फोकस किया जाए, विमेन एम्पावरमेंट पे और ज़्यादा फोकस किया जाए, विमेन के अगेंस्ट विमेन के अगेंस्ट जो क्राइम होता है उसको कम किया जाए, लॉ एंड ऑर्डर को और सुदृढ़ किया जाए, तो फिर जो है देश के लिए ये अच्छा रहेगा। और अभी हमारा जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है ये हमारे लिए बर्डन नहीं है, ये हमारे लिए वरदान साबित होगा अगर इनको प्रॉपर शिक्षा, प्रॉपर स्किल और प्रॉपर जो है हेल्थ सुविधाएं और इनकम अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जाए। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। हम फिर से एक बार पूरे टॉपिक को रिवाइज करते हैं। क्वेश्चन हमारा रहा कि आप ये बताइए, मतलब आप जो है भारत की राष्ट्रीय जनसंख्या नीति, National Population Policy की समीक्षा कीजिए, साथ ही साथ ये बताइए कि क्या प्रेजेंट सर्कमस्टेंसेज में जो है भारत को एक सख्त National Population Policy बनाने की आवश्यकता है। तो हमने आपको इसको पांच पार्ट में समझाया। पहले हमने आपको ये बताया कि National Population Policy होता क्या है। तो देखिए, जो पॉलिसी होता है उसका मतलब मकसद होता है एक पर्टिकुलर गोल को अचीव करना। तो National Population Policy गवर्नमेंट के उन मेजर्स को कहते हैं जहां एक तरफ वो डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स जैसे कि फर्टिलिटी, मैटरनिटी और माइग्रेशन को चेक करती है और दूसरी तरफ वो जो है सामाजिक और आर्थिक विकास करती है। National Population Policy का मकसद केवल जनसंख्या कंट्रोल करना नहीं होता है, ठीक है। दो काम होता है National Population Policy का, क्या क्या? एक तो होता है कि आपका जो डेमोग्राफिक इंडिकेटर्स है, फर्टिलिटी रेट को कम करना, मैटरनिटी रेट को मतलब मोर्टेलिटी रेट को, जो मरने का जो दर है उसको कम करना, IMR MMR में सुधार करना, बर्थ रेट डेथ रेट को कंट्रोल करना और माइग्रेशन को भी चेक करना, और साथ ही साथ जो है ये भी ध्यान देना कि देश का जो है प्रॉपर सामाजिक और आर्थिक विकास हो। ये रहा आपका National Population Policy. और भारत जो है ये विश्व का पहला देश बना जिसने 1952 में जो है वो आपका नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम चालू किया। लेकिन स्टार्टिंग में क्या फोकस रहा कि लोग जो है सेल्फ कंट्रोल रखेंगे और जानकारी इकट्ठा की गई कि हाँ कितने लोग की डेथ हो रही है, मतलब डेमोग्राफिक जो है जानकारी इकट्ठा की गई और सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल पे जो है क्लिनिक्स खोले गए, तो इसको बोला गया क्लिनिकल अप्रोच। साथ ही साथ एक सेंट्रल बोर्ड भी बनाया गया। उसके बाद 1950 से 1960 का जो टाइम पीरियड रहा उसको क्या बोला गया, क्लिनिकल अप्रोच। फिर 1960 से जब 1960 में सेंसस की रिपोर्ट आई और पाया गया कि जो ग्रोथ रेट है पॉपुलेशन का वो बहुत ज्यादा हाई है, तो गवर्नमेंट थोड़ा सीरियस हुई और अपने जो क्लिनिकल अप्रोच है उसको एक्सटेंड करी, एक्सटेंसिव अप्रोच अपनाई और कॉन्ट्रासेप्टिव्स, आईयूसीडी सब के बारे में भी जानकारी दी जाने लगी और ज़्यादा जो है क्लिनिक्स खोले गए। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि लोगों में जो है शिक्षा की कमी थी, शादी जल्दी हो जा रही थी, उसके बाद चूंकि भारत एक कृषि प्रधान देश रहा है तो वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग को जो है ज़रूरत पड़ती थी कृषि करने के लिए, फिर बच्चों की डेथ भी हो जा रही थी।
तो ये सारे फैक्टर की वजह से जो है, और लोग जो है वो बच्चों को भगवान का जो है आशीर्वाद मानते थे, तो इस वजह से जो है कॉन्ट्रासेप्टिव की तरफ ध्यान नहीं गया। उसके बाद 1970 से उसके बाद 1966 में एक और बड़ा चेंज क्या देखने को मिला कि एक मतलब डिपार्टमेंट बनाया गया फैमिली प्लानिंग के लिए। उसके बाद है आपका 1970 से जो 1980 का टाइम, इसको हम बोलते हैं कैंप अप्रोच। अब गवर्नमेंट को लगा कि ऐसे काम नहीं चलेगा, हमको जो है इंटरवेंशन खुद करना पड़ेगा, तो कैंप लगा के जबरदस्ती बंध्याकरण कराया गया। उसके बाद 1975 में ये चीज़ बहुत मतलब बहुत बड़े पैमाने पे की गई और जिससे लोगों में काफ़ी आक्रोश रहा। 1976 में हालांकि और एक अच्छी चीज़ हुई कि भारत ने अपना पहला National Population Policy जारी किया, जिसमें कि महिलाओं के एज को बढ़ा दिया गया, पुरुषों के एज को बढ़ा दिया गया, महिलाओं के एज को बढ़ा के 18 इयर्स और पुरुषों के एज को बढ़ा के 21 इयर्स कर दिया गया। साथ ही साथ ये भी फोकस रखा गया कि अब हमको जो है शिक्षा पे कार्य करना पड़ेगा, हेल्थ पे कार्य करना पड़ेगा, फीमेल एजुकेशन पे काम करना पड़ेगा, तभी जाके जो है फिर बात बनेगी। तो 1970 से 1980 का जो टाइम पीरियड रहा वो रहा आपका कैंप अप्रोच। उसके बाद 1980 के बाद अब लोगों में खासकर जो शहरी लोग थे उनमें जो है कॉन्डोम की, उसके बाद कंट्रासेप्टिव पिल्स की, ये सब जो है चीज़ें बढ़ने लगी, लेकिन गांव में जो है उतना ज़्यादा इसका असर नहीं देखने को मिला। फिर भी जो है लोगों के पास ऑप्शन काफ़ी बढ़ने लगे, तो फिर इसको बोला गया कैफेटेरिया अप्रोच, जो कि 1980 से लेकर 1990 तक अपनाया गया। साथ ही साथ 1983 में गवर्नमेंट अपनी पहली नेशनल हेल्थ पॉलिसी लेके आई, जिसमें भी ये लक्ष्य रखा गया कि छोटा परिवार खुशी का आधार, ऐसे ऐसे करके जो है, और पहले से गवर्नमेंट क्या हम दो हमारे दो चला तो रही थी, लेकिन उसको अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं करवा रही थी, वो लोगों के ऊपर था। लेकिन अब गवर्नमेंट जो है ज़्यादा सजग होते जा रही थी कि नहीं, अब अगर हम नहीं स्टेप लिए तो फिर काफ़ी दिक्कत हो जाएगा। तो 1980 के बाद जो है गवर्नमेंट मतलब होता है ना, गवर्नमेंट जो है ज़्यादा सीरियसनेस दिखाने लगी। और फिर 1992 में जो है जब आपका सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट हो गया, यानी कि पंचायती राज और नगर पालिका ये सबको संवैधानिक दर्जा मिल गया, तो गवर्नमेंट भी जो है डिसेंट्रलाइजेशन करी फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम में। इसमें क्या था कि अभी तक जो है बस सेंट्रलाइज अप्रोच था, लेकिन अब जो है डिसेंट्रलाइज अप्रोच को मतलब बहुत ज़्यादा फोकस किया गया और स्टेट्स को भी मतलब बोला गया कि आप भी और ज़्यादा इसमें पहल कीजिए। साथ ही साथ जो है शिक्षा और स्वास्थ्य पे बहुत ज़्यादा मतलब फोकस दिया जाने लगा, विमेन एजुकेशन को बढ़ाने के लिए भी आ, काम किया जाने लगा।
और जस्ट 1994 में जो है इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुआ on population and development Cairo में, और जिसने कहा कि देखिए केवल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम पे ध्यान देने से काम नहीं चलेगा, आपको जो है अपने सामाजिक आर्थिक विकास करना एकदम मैंडेटरी है। साथ ही साथ आपको जो है विमेन के डेवलपमेंट पे, विमेन के एम्पावरमेंट पे पूरा फोकस करना पड़ेगा, तब जाके जो है आपके यहाँ मतलब पॉपुलेशन स्टेबलाइजेशन होगा। और गवर्नमेंट चूंकि उसका सिग्नेटरी बनी तो गवर्नमेंट ने फिर उसको उसको करने के लिए अपने यहाँ स्वामीनाथन कमेटी को भी अपॉइंट किया। लेकिन उस समय जो है 1994 से लेके जो आपका 1999 तक काफ़ी ज़्यादा सरकार में उथल पुथल हुआ तो उसको नहीं किया जा सका। हालांकि 1997 में जो है विमेन के रिप्रोडक्शन और चिल्ड्रन के वेलफेयर के लिए जो है एक प्रोग्राम ऐड किया गया, ठीक है। ये एक बड़ा बदलाव रहा क्योंकि आईसीपीडी में इसको मतलब बोला गया था कि आपको विमेन के जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम, हेल्थ सिस्टम है उस पर ज़्यादा फोकस करना है और चिल्ड्रन के वेलफेयर पे ज़्यादा ध्यान देना है। तो ये एक बदलाव किया गया। और फाइनली आईसीपीडी और स्वामीनाथन कमेटी के इस पे जो है गवर्नमेंट 2000 में एक नई National Population Policy लेके आई। यहाँ एक चीज मैंने मिस कर दिया कि गवर्नमेंट फोर फाइव ईयर प्लान से जो है वो टारगेट का काम स्टार्ट कर रही थी कि हमको IMR ऐसा करना है, MMR ऐसा करना है, लेकिन इसको सीरियसली गवर्नमेंट कब अपनाई, जब पहला National Population Policy आया तब, ठीक है। और फिर इसको National Population Policy 2000 में फिर ये बात बोला गया कि आपको जो है 14 साल तक का जो शिक्षा है उसको फ्री करना पड़ेगा, IMR को पर्टिकुलर लेवल पे लाना होगा, MMR को लाना होगा, और आपको जो है हेल्थ पे, विमेन जो है हेल्थ पे बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, साथ ही साथ न्यूट्रिशन पे और ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें हुई। और उसके बाद जो है ये बोला गया कि आपको जो ग्रामीण क्षेत्र है उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। तो हमने क्या क्या देखा कि पहले क्लिनिकल अप्रोच, फिर एक्सटेंशन अप्रोच, फिर कैंप अप्रोच 1970 से 1980 के बीच में, उसके बाद कैफेटेरिया अप्रोच, उसके बाद जब National Population Policy 2000 आई तो फिर काफ़ी जो है बदलाव देखने को मिला, लेकिन ग्रामीण सेक्टर में अभी भी उतना ज़्यादा बदलाव नहीं आ रहा था। तो फिर गवर्नमेंट ने नेशनल रूरल हेल्थ मिशन बनाया और उसके अंदर भी जो है पॉपुलेशन को चेक करने के लिए काफ़ी सारे स्कीम चलाया। साथ ही साथ ग्रामीण इलाके में जो है हेल्थ पे, एजुकेशन पे और ज़्यादा फोकस देना स्टार्ट हुआ। आंगनवाड़ी वर्कर्स के थ्रू, आशा वर्कर्स के थ्रू और भी ज़्यादा काम करना स्टार्ट हुआ। और फिर हम देखते हैं कि नेशनल हेल्थ मिशन हुआ, गवर्नमेंट जो है और हेल्थ पॉलिसी लेके आई 2002 में, फिर 2017 में, तो काफ़ी ज़्यादा विकास हुआ है। और जैसे अचीवमेंट्स की बात करें तो हमने जैसे आपको बताया कि यूएन की एक रिपोर्ट पिछले साल आई थी, इसमें ये बोला गया था कि 2027 तक भारत चाइना को ओवरटेक कर लेगा, लेकिन ये भी बोला गया कि 2010 से लेकर जो 2019 तक पॉपुलेशन ग्रोथ का जो रेंज है वो बहुत कम रहा है। कितना रहा है? 1.2%। साथ ही साथ भारत की अपनी जो national family health survey fourth की रिपोर्ट आई उसमें ये बोला गया है कि पॉपुलेशन जो स्टेबलाइजेशन की तरफ बढ़ रहा है, क्योंकि बहुत से स्टेट और यूनियन टेरिटरी ने जो है टीएफआर 2.1 का लक्ष्य हासिल कर लिया है। ओवरऑल भारत का टीएफआर कितना है? 2.2 है। केवल इधर आपका जो है बिहार, झारखंड, यूपी, राजस्थान और एक दो स्टेट को छोड़ के बाकी सारे स्टेट यूनियन टेरिटरी ने जो है टीएफआर का जो है लक्ष्य अचीव कर लिया है और जो पॉपुलेशन है वो स्टेबलाइजेशन की तरफ बढ़ रही है। और हमारा IMR में भी काफ़ी सुधार हो गया है, 32 आउट ऑफ 1000, और MMR में भी काफ़ी सुधार हो गया है, 113 आउट ऑफ 1 लाख। जिन्होंने नहीं देखा डिस्क्रिप्शन में जरूर से देखिए, IMR और MMR हमने एक्सप्लेन किया है। और क्रिटिसिज्म क्या रहा? क्रिटिसिज्म यही रहा कि मतलब स्टार्टिंग में हमने बस लंबे डेकेड्स तक कहाँ पे फोकस किया, बस फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम पे फोकस किया और इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट पे फोकस नहीं किया। साथ ही साथ हमने जो है विमेन स्टरलाइजेशन पे ज़्यादा फोकस किया और मतलब बहुत गलत तरीके से उसको कैरी ऑन किया, उसकी वजह से कितनी महिलाओं की जान चली गई। उसके बाद हमने ये नहीं समझा कि जब तक इंटीग्रेटेड अप्रोच नहीं लिया जाएगा, ड्रिंकिंग वाटर प्रॉपर नहीं होगा, सैनिटेशन प्रॉपर नहीं होगा, न्यूट्रिशन प्रॉपर नहीं होगा, तब तक उसके बाद लिटरेसी और हेल्थ अच्छा नहीं होगा, तब तक जो है स्टेबलाइजेशन नहीं हो सकता। तो ये सब चीज़ों को समझने में काफ़ी ज़्यादा समय लग गया भारत को और मतलब उसका काफ़ी खामियाजा भी भुगतना पड़ा। अगर ये सब स्टार्टिंग में ही हम लोग करते तो अभी जो है भारत का पॉपुलेशन इतना ज़्यादा नहीं होता। और फिर लास्ट में वही क्वेश्चन कि क्या भारत को अभी स्ट्रिंजेंट National Population Policy अपनाने की ज़रूरत है? तो जैसे हमने आपको अभी डाटा बताया कि सारा डाटा यही बता रहा है कि जो पॉपुलेशन है वो स्थिरता की तरफ बढ़ रहा है, 2045 तक भारत का पॉपुलेशन बहुत राइज करेगा, लेकिन उसके बाद जो है पॉपुलेशन में गिरावट आएगी। तो हमको जो है स्ट्रिंजेंट नेशनल पॉपुलेशन बनाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हमको ज़रूरत है कि हम अपना education, health, income opportunity, skill, हमारे यहाँ डेमोग्राफिक डिविडेंड है, मतलब 15 से उनसठ साठ के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, in fact more than 60% है। तो हमको ज़रूरत है कि उनको प्रॉपर एजुकेशन, स्किल प्रोवाइड की जाए ताकि वो लोग देश को आगे ले जा सके। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। Thank you.